SPN9news देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं anuja. इस रिपोर्ट में हम बात करेंगे राजस्थान कांग्रेस की। जी हां, पंजाब कांग्रेस में सियासी घमासान अब शांत हो चुका है, जिसके बाद कांग्रेस हाईकमान अब जो है वो राजस्थान कांग्रेस की सियासत को शांत करने में जुट गई है। इस बीच जो है वो राजस्थान में कई बार की बैठकों का दौर भी शुरू हो गया है, जिसमें अजय माकन और केसी वेणुगोपाल भी बैठक में मौजूद रहे, लेकिन अभी तक ये निष्कर्ष नहीं निकल सका है। लेकिन कयास ये लगाए जा रहे हैं कि राजस्थान में अब sachin pilot समर्थकों को संगठन में जगह मिल सकती है, जिसके बाद ये भी कयास लगाए जा रहे हैं कि अब sachin pilot जो है वो दिल्ली रवाना होंगे, जिसके बाद वहां पे हाईकमान के संग बैठक होगी, उसके बाद कई निर्णय भी लिए जाएंगे। लेकिन इस बीच ये बात काफी जो है वो हैरान करने वाली है कि राजस्थान कांग्रेस में पिछले कई दिनों से सियासी घमासान मचा हुआ था, लेकिन अभी तक नहीं सुलझ सका। लेकिन अब जब पंजाब कांग्रेस का सियासी घमासान सुलझ गया है, उसके बाद जो है वो पार्टी हाईकमान ने अपनी रफ्तार राजस्थान कांग्रेस की ओर जो है वो बढ़ाया है और इसे अब जो है वो अंतिम मुकाम तक ले जाना चाहती है। इस रिपोर्ट में देखिए कि sachin pilot दिल्ली रवाना होंगे और जहां पर वो सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी से भी मुलाकात कर सकते हैं। पंजाब कांग्रेस का संकट लगभग शांत होने के बाद अब पार्टी हाईकमान राजस्थान में तेज हुई हलचल को लेकर सक्रिय हो गया है, जहां ashok gehlot और sachin pilot के समर्थक दो धड़ों में बढ़ चुके हैं। अंदरूनी कलह के बीच कांग्रेस के वरिष्ठ नेता केसी वेणुगोपाल और अजय माकन रविवार को जयपुर में थे, जहां उन्होंने हाई लेवल मीटिंग की और अब माना जा रहा है कि पार्टी आला कमान ने सुलह का फॉर्मूला भी तैयार कर लिया है। फॉर्मूला के तहत sachin pilot को दिल्ली लाने की तैयारी तो है, वहीं बागी विधायकों को सीएम गहलोत की कैबिनेट में अहम जगह मिलने की संभावना है। बता दें, एक रिपोर्ट के अनुसार sachin pilot को कांग्रेस संगठन में बड़ी भूमिका मिल सकती है और उन्हें दिल्ली बुलाया जा सकता है। वहीं पायलट कैंप के चार से पांच विधायकों को सीएम गहलोत के कैबिनेट में अहम जिम्मेदारी दी जा सकती है। खबर के मुताबिक कोरोना महामारी की दूसरी लहर के ढलान पर आने के बाद अब राजस्थान के स्वास्थ्य मंत्री भी की भी छुट्टी हो सकती है और स्वास्थ्य मंत्री रघु शर्मा को राजस्थान में कोरोना प्रबंधन को लेकर लोगों में मौजूद नेगेटिव सेंटिमेंट को लेकर हटाया जा सकता है। बता दें कि राजस्थान कैबिनेट में अगस्त के पहले या दूसरे हफ्ते में बड़े फेरबदल होने की संभावना है। खबर के मुताबिक कांग्रेस हाईकमान का मानना है कि राज्य में पार्टी की अंदरूनी कलह से कांग्रेस की छवि को नुकसान हुआ है, इसलिए अब इसका जल्द से जल्द समाधान खोजना होगा। वहीं रविवार को विधायकों और सभी नेताओं से मिलने के बाद पार्टी नेता अजय माकन ने कहा था कि राजस्थान में कांग्रेस नेताओं के बीच कोई मतभेद नहीं है। हालाँकि अजय माकन ने कैबिनेट विस्तार और फेरबदल की तय तारीख नहीं बताई, लेकिन उन्होंने यह जरूर कहा है कि 28 जुलाई को फिर से जयपुर आएँगे। इस बैठक में sachinpilot भी मौजूद थे। बता दें कि sachinpilot पार्टी में साइडलाइन किए जाने से नाराज चल रहे हैं। उनके समर्थक विधायक लंबे समय से कैबिनेट विस्तार की मांग कर रहे हैं और हाईकमान की ओर से हो रही देरी को लेकर नेताओं में नाराजगी भी है। बीते साल भी sachinpilot और उनके 18 समर्थक विधायकों ने सीएम गहलोत के खिलाफ खुलकर मोर्चा खोल दिया था। हालाँकि कांग्रेस आलाकमान की दखल अंदाजी के बाद उस समय इस मामले को शांत करवाया गया था। बता दें कि राजस्थान में तेज हुई सियासी हलचल के बीच कांग्रेस महासचिव केसी वेणुगोपाल और अजय माकन शनिवार को राजस्थान पहुँचे थे और वेणुगोपाल और माकन ने शनिवार देर रात राजस्थान के मुख्यमंत्री ashok gehlot के साथ उनके आवास पर कैबिनेट फेरबदल और राजनीतिक नियुक्तियों के मुद्दे पर चर्चा की। बता दें कि अगले कुछ दिनों में कैबिनेट विस्तार होने की संभावना है। सूत्रों ने बताया है कि चर्चा के बाद नेताओं ने कैबिनेट फेरबदल को लेकर अंतिम फैसला पार्टी आलाकमान पर छोड़ दिया है। सूत्रों ने एक रिपोर्ट के अनुसार बताया है कि वेणुगोपाल, अजय माकन और ashok gehlot के बीच यह बैठक करीब ढाई घंटे तक चली, जिस दौरान कैबिनेट फेरबदल और राजनीतिक नियुक्तियों पर चर्चा हुई। फेरबदल के बारे में अंतिम फैसला पार्टी आलाकमान पर छोड़ दिया गया है। वहीं वर्तमान में मुख्यमंत्री सहित ashok gehlot मंत्रिपरिषद में 21 सदस्य हैं और 9 पद अब भी खाली है। बता दें कि राजस्थान में अधिकतम 30 मंत्री हो सकते हैं। पंजाब के बाद पार्टी आला कमान का पूरा फोकस राजस्थान पर ही है, जहाँ पूर्व उप मुख्यमंत्री sachinpilot के नेतृत्व वाले खेमे में नाराजगी की खबरों के बाद कैबिनेट विस्तार और राजनीतिक नियुक्तियों की मांगों ने गति पकड़ी है। बता दें कि पिछले साल 18 विधायकों के साथ sachinpilot ने गहलोत के नेतृत्व का विद्रोह किया था। तीन दिन पहले sachinpilot ने संकेत दिया था कि कांग्रेस उनके द्वारा उठाए गए मुद्दों के समाधान के लिए जल्द ही उचित कदम उठाएगी। उन्होंने कहा कि वह अपने द्वारा उठाए गए मुद्दों पर पार्टी आला कमान के संपर्क में है और उम्मीद है कि जल्द ही आवश्यक कदम उठाए जाएँगे। बता दें कि गहलोत के नेतृत्व के खिलाफ बगावत करने के बाद sachinpilot को पिछले साल जुलाई में उप मुख्यमंत्री और प्रदेश कांग्रेस कमेटी प्रमुख के बाद से प्रमुख के पद से बर्खास्त कर दिया गया था। एक महीने के लंबे राजनीतिक संकट के बाद पार्टी आलाकमान ने उनके द्वारा उठाए गए मुद्दों को देखने के लिए तीन सदस्यीय समिति बनाने की घोषणा की थी। पिछले महीने सचिन खेमे के विधायकों ने कहा था कि पार्टी को पिछले महीने पायलट के से किए गए वादों को पूरा करना चाहिए था, जिसके बाद कैबिनेट विस्तार और राजनीतिक नियुक्तियों की मांग तेज हो गई। सूत्रों ने बताया कि शनिवार की रात हुई बैठक के दौरान यह भी निर्णय लिया गया कि विभिन्न वार्डों, निगमों में राजनीतिक नियुक्तियां, निर्वाचन, जनप्रतिनिधियों और राज्य पदाधिकारियों और पार्टी के वरिष्ठ नेताओं की चर्चा और आम सहमति से जल्द ही होनी चाहिए। वहीं बैठक में यह भी निर्णय लिया गया है कि कांग्रेस की घोषणा पत्र समिति राजस्थान के पार्टी घोषणा पत्र के क्रियान्वयन में प्रगति की समीक्षा के लिए एक बैठक करेगी। वहीं इस बीच प्रदेश कांग्रेस कमेटी प्रमुख गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा है कि वेणुगोपाल और माकन रविवार को यहां पार्टी विधायकों के साथ बैठक करेंगे। उन्होंने यह भी स्पष्ट किया है कि रविवार को कांग्रेस विधायक दल की कोई बैठक नहीं बुलाई गई है। बता दें आपको कि पंजाब कांग्रेस के बाद अब राजस्थान कांग्रेस में सियासी बवाल को शांत करने की कोशिश की जा रही है। अभी तक कई बार की बैठकें भी हो चुकी हैं, लेकिन अभी तक निष्कर्ष निकलता नहीं दिख रहा है। यह जानना बेहद दिलचस्प होगा कि जैसे पंजाब कांग्रेस की कलह को शांत किया गया, वैसे ही राजस्थान की कलह को किस प्रकार शांत किया जाएगा।
वहीं आपको बता दें कि राजस्थान के मुख्यमंत्री ashok gehlot की मुलाकात जो है वो अजय माकन और केसी वेणुगोपाल से भी हुई है, लेकिन अभी तक जो है वो निर्णय नहीं लिया जा सका है। बताया जा रहा है कि अब जो है वो पार्टी हाईकमान ही निर्णय लेगी। आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए SPN9news के साथ।